तो मित्रों नमस्कार, वेनम एकेडमी रीवा में आपका हार्दिक स्वागत। और आज हम मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान में मध्य प्रदेश की नदियों के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे। और मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा में विगत जो वर्षों में पेपर हुए हैं उनमें नदियों का जो चैप्टर है बहुत महत्वपूर्ण है और उसमें बहुत डीपली प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसलिए इस चैप्टर को मैंने विस्तार से आप लोगों के लिए तैयार किया है और मेरी कोशिश यही रही है कि आपको आने वाले परीक्षा में इससे कोई भी प्रश्न बाहर नहीं जाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मध्य प्रदेश में नदियाँ, पहला प्रश्न यहीं से बनता है अपवाह तंत्र का। अपवाह तंत्र का मतलब होता है कि जो नदी है और सहायक नदियाँ हैं उसकी, उसका जो जाल बनता है उसको हम ड्रेनेज पैटर्न या अपवाह तंत्र का नाम देते हैं। मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए तो छह प्रमुख अपवाह तंत्र हैं। कितने हैं? छह। गंगा का अपवाह तंत्र, नर्मदा का, ताप्ती, गोदावरी, महानदी और माही। इन सब के बारे में धीरे धीरे आगे हम जा करके पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गंगा अपवाह तंत्र। गंगा अपवाह तंत्र को तीन उपतंत्रों में बांटा गया है, यह भी प्रश्न पूछा गया है, यमुना, टोंस और सोन। यमुना उपतंत्र में ये नदियाँ आती हैं, चंबल है, बेतवा है, सिंध, केन, धसान, पयस्विनी, बैथान और इसमें बीहर है, महान है, मदानी, महान, ओदा, ठीक है। और सोन में जो है जोहिला है, बनास है, गोपद, रिहंद, कन्हार। इसको आगे विस्तार में देखेंगे, घबराने की जरूरत नहीं है इसमें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चंबल रिवर से शुरू करते हैं। ये गंगा की, गंगा नदी तंत्र है जिसमें चंबल रिवर। तो जैसा कि चित्र में देख जा, देख पा रहे हैं, ये इसका ओरिजिन जो है महू इंदौर से होता है। चंबल का ओरिजिन देख लीजिए, महू इंदौर, जाना पाव की पहाड़ी, वांगचू पॉइंट। और ये ब्लू कलर की जो लाइन है ये चंबल नदी है, राजस्थान में प्रवेश करते हुए पुनः मध्य प्रदेश में प्रवेश करती है और जाकर के यमुना में इटावा के पास मिल जाती है, ठीक है। अब इसमें जो है अगर हम बात करें कि विंध्याचल श्रेणी की जाना पाव पहाड़ी, वागचू पॉइंट, महू इंदौर जिला, ठीक है, यहाँ से इसका ओरिजिन होता है। इसकी जो सहायक नदियाँ हैं आप देख पा रहे हैं, इसमें छिपरा है, पुनासा है, का, काली सिंध है, कूनो है, पर्वती है, परबन है, पार्वती पर्वती एक ही है, ठीक है। और मध्य प्रदेश एवं राजस्थान की सीमा में ये दो सौ इक्यावन किलोमीटर चलती है। कितना चलती है? दो सौ इक्यावन किलोमीटर। इसकी कुल लंबाई नौ सौ पैंसठ किलोमीटर है, जिसमें से तीन सौ पच्चीस मध्य प्रदेश में है और दो सौ इक्यावन बाउंड्री पे चलती है, दोनों की सीमाओं में चलती है दो सौ इक्यावन किलोमीटर, ठीक है। इसके अन्य नाम है चर्मावती, धर्मावती। पौराणिक पौराणिक पुराणों में इसका नाम धर्मावती मिलता है। कामधेनु, रंतीदेव, रंतीदेव की कृति भी इसको बोलते हैं, ठीक है। रंतीदेव एक राजा थे, उनके नाम पे ही वो गौओं की काम बलि चढ़ाया करते थे, इसलिए कामधेनु भी इसका नाम है और रंतीदेव की कृति भी इसका नाम है, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं इसको पश्चिमी पश्चिमी मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी बोलते हैं और ये एक अध्यारोपित नदी का उदाहरण है, सुपर इम्पोज्ड रिवर, अध्यारोपित नदी का उदाहरण है। मतलब कहने का कि ये जाकर के ऊपर से इसकी ऊंचाई जो है ऊंची रहती है और जाकर के नीचे मिल जाती है, मतलब इसका ढाल धीरे धीरे नीचे होता जाता है, उत्तर की तरफ जैसे ही बढ़ती है। तो इसको सुपर इम्पोज्ड या अध्यारोपित सीधे प्रश्न पूछ लेता है, कैसी नदी है? अध्यारोपित नदी है। अवनालिका अपर्दन बीहड़ों बीहड़ों का निर्माण करती है ये मुरैना में, भिंड में, तो इसलिए अवनालिका नालियां बन जाती हैं। इसको गली अपर्दन भी बोलते हैं, बीहड़ भी बोलते हैं, चंबल खड्ड भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। इसको रेवाइन ऑफ इंग्लिश में रेवाइन ऑफ चंबल भी बोलते हैं, बीहड़ के खड्डे, ठीक है। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो बीहड़ वाला कौन सा जिला है? मुरैना, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, मुरैना जिला सबसे अधिक बीहड़ वाला जिला, ठीक है। अब इसके बाद गांधी सागर बांध जो है, इसमें डैम जो बनाती है बांध, ये कौन कौन से बनाती है देख लीजिए। गांधी सागर बांध, गांधी सागर बांध कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है, मंदसौर में। इसके बाद आपका राणा प्रताप सागर राजस्थान में है, चित्तौड़गढ़ के आसपास। और इसके बाद जवाहर सागर राजस्थान, इसको कोटा बैराज भी बोलते हैं, ये कोटा में है। तो मध्य प्रदेश में एक गांधी सागर, राजस्थान में दो, राणा प्रताप और जवाहर सागर, ठीक है। मध्य प्रदेश में, में गांधीनगर में मध्य कहाँ पे है? मंदसौर में है, ठीक। इसके बाद सहायक नदियों की बात करें तो छिपरा हो गया, पुनासा हो गया, काली सिंध, परबन, तुम्बड़, कूनो, पार्वती, बनास। बनास ये राजस्थान से ही निकलती है और राजस्थान में ही समाप्त हो जाती है, लेकिन सहायक नदी चंबल के पूछा जाता है प्रश्न कि ऐसी कौन सी नदी है जो सहायक नदी चंबल की, जो राजस्थान में ही निकलती है और राजस्थान में ही समाप्त होती है, बनास रिवर, ठीक है। चूलिया जलप्रपात इसी में 18 मीटर ऊंचा है। अगर ऑप्शन में आपके भैंस रोड ये रहेगा, कोटा संभाग लगता है वहाँ पे, अगर ऑप्शन में मंदसौर भी रहे तो मंदसौर आप लगा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि कभी कभी ये माना जाता है उसमें। छिपरा नदी, छिपरा नदी पे आ जाइए, सहायक नदी चंबल की, उद्गम इसका काकरावाड़ी के समीप बणेश्वर कुंड से, जिला इंदौर। इसे मालवा की गंगा कहते हैं। पवित्रता पवित्रता के आधार पर एक सौ पंचानवे किलोमीटर लंबी इसकी, इसके जो अन्य नाम है पूर्ण सलीला, पूर्ण सलीला, पापर्णी, सोमवती, कनक श्रृंगा, अवंती, प्रलोक्य। इनको एक बार सरसरी निगाह से आप देखेंगे, धीरे धीरे याद हो जाएंगे। नदी के तट पर स्थित स्थल, इस नदी के तट पे कौन कौन से नदी स्थल है देख लीजिए। महाकालेश्वर का मंदिर है, उज्जैन, त्रिवेणी घाट और रामघाट बार बार पूछे गए हुए प्रश्न है। नरसिंह घाट, गऊ घाट, चिंतामणि गणेश मंदिर, सिंहवट, भरथरी गुफा, काल भैरव मंदिर, सांदीपनी आश्रम, कालिया देव महल, ठीक है, राम जानकी मंदिर, राम जनार्दन मंदिर और सिंहस्थ कुंभ मेला बारह वर्षों में लगता है, 2018 में हुआ था इसके पहले, ठीक है। अब इसके बाद काली सिंध नदी है, उद्या इसका जो उद्गम होता है विंध्याचल श्रेणी के बागली गांव से। बागली गांव कहाँ पे है? जिला देवास में, डेढ़ सौ किलोमीटर लंबी और जाकर के ननौरा राजस्थान में चंबल से मिल जाती है। इसके बाद पार्वती का उद्गम आष्टा जिला सीहोर से होता है और समापन चंबल राजस्थान में चंबल से मिल जाती है। कूनो 180 किलोमीटर शिवपुरी से निकलती है और समापन होता है इसका चंबल में। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। अगर नहीं समझ में आता तो एक बार ये मैप को जब ध्यान से देखेंगे मैप से तो आपको सारा चीज़ समझ में आ जाएगी। ये देखिए पुनासा कहाँ निकल रही, काली सिंध पुनासा में मिल जाती है, फिर आ जाके ये आगे मिल जाती हैं पार्वती। इन सब चीज़ों को आप मैप के माध्यम से देखेंगे, ठीक है।
इसके बाद आती है बेतवा नदी। बेतवा नदी ये भी अपना आपका गंगा नदी तंत्र का भाग है। घोड़ीदंत पहाड़ी जहाँ से निकलती है विंध्याचल पर्वत के रानीपुर जो अभ्यारण्य है उसके पास में ही है ये। कुमरा गांव रायसेन जिला, ठीक है, झीरी ग्राम आता है कभी कभी कुमरा गांव, ठीक, और तहसील ओबेदुल्लागंज लगती है, रायसेन जिला। इसके बाद आता है ये मिलती कहाँ पे, तो ये देखिए रेड कलर में ये देखिए यमुना है और ये ब्लू कलर में बेतवा है। बेतवा यहाँ से निकली देखिए और रायसेन से, और यहाँ जा करके ये हमीरपुर के पास यमुना में मिल जाती है, हमीरपुर के पास यमुना में, ठीक है। 480 किलोमीटर लंबी नदी मध्य प्रदेश में 380 किलोमीटर बहती है। सहायक नदियों की बात करें तो बीना, धसान, जामनी, केन। बीना भालकुंड जलप्रपात इसी में राहतगढ़ में बना हुआ है। धसान ये नदी है जो जाके बेतवा में मिलती है राइट हैंड साइड से, जामनी राइट हैंड साइड से, और केन देखिए, केन अलग से जाके मिल रही है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बांदा के पास, बांदा के पास केन अलग से जाके मिलती है, केन सहायक नदी नहीं है। यम बेतवा केन लिंक जरूर बनाया गया है, बेतवा और केन नदी को जोड़ करके बेतवा केन लिंक, ठीक है। इसी पे देखिए आप एक चीज और ध्यान से देख लीजिए, इसमें विदिशा में हलाली, कत्ल की नदी, हलाली का मतलब होता है कत्ल की नदी, अशोक सागर परियोजना ये हलाली रिवर में है विदिशा में। बाणगंगा या थाल नदी भी इसको बोला जाता है। इसके अन्य नाम बारह पुराण में बेत्रवती के नाम से, शिवपुत्री, विंध्याटवी, वेस, और प्रदूषण के आधार पर मध्य प्रदेश की गंगा, मेघदूत और कादम्बरी में भी वेत्रवती या बैस का नाम उल्लेख किया गया है। इसे बुंदेलखंड की जीवन रेखा भी कहते हैं। और एक चीज़ और, देवगढ़, देवगढ़ का किला या देवगढ़ को हम अब इस समय वर्तमान में डूब चुका है। बेतवा का आइलैंड कहलाता है, जो डैम बना उसके कारण डूब चुका है। बेतवा का आइलैंड कहा जाता है, आइसलैंड कहते हैं बेतवा का, देवगढ़ को। जिले कौन कौन से जिले में बहती है? रायसेन, विदिशा, भोपाल, सागर, अशोकनगर, टीकमगढ़ और निमाड़ी, ये जिले हैं जो जहाँ जिन जिलों से ये बेतवा नदी बहती है। और अगर कभी कभी सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं इसके किनारे कौन कौन से शहर या स्थल हैं, तो इस शहर में देख लीजिए विदिशा, सांची, भोजपुर, चंदेरी, ओरछा, ओरछा को ओरछा में कंचन घाट है वो इसी नदी के किनारे है। चेदी राज जो महाजनपद काल में था चेदी राज, वो भी बेतवा के किनारे था। उदयगिर की गुफाएं जो हिंदू जैन मंदिर की प्रसिद्ध गुफाएं हैं वो भी बेतवा के किनारे हैं। इसमें बीस गुफाएं मिलती हैं, विदिशा में है ये। और जहांगीर महल ओरछा, ओरछा में जो जहांगीर महल है वो भी किस नदी के किनारे है? बेतवा नदी के किनारे है। बाकी आपकी बुंदेला, जितने बुंदेला शासक है उनकी छतरियां ये भी इसी में पाई जाती हैं ओरछा में। केन नदी की बात करें, कटनी जिले के कैमूर पहाड़ी से निकली हुई दमोह पहाड़ी कहलाती है। कैमूर पहाड़ी में एक पहाड़ी वहां से निकलती है, छतरपुर पन्ना जिले की सीमा बनाती है। प्रश्न पूछा गया है, छतरपुर और पन्ना जिले की सीमा बनाने वाली नदी केन नदी बांदा उत्तर प्रदेश में यमुना से मिल जाती है। चार सौ सत्ताईस किलोमीटर ये लंबी नदी मध्य प्रदेश में दो सौ बानवे किलोमीटर चलती है। मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश की सीमा की बात करें तो सीमा में ये इक्यावन किलोमीटर चलती है, और वैसे अलग से बात करें तो पूरे उत्तर प्रदेश में ये चौरासी किलोमीटर की यात्रा करती है, 51 किलोमीटर बॉर्डर पे चलती है, ठीक है। सहायक नदियों में बात करें, श्यामरी, व्यामरा, व्यामा, व्यामरे, व्यामरा या व्यामा भी इसको बोलते हैं, पूछा गया प्रश्न है, इस चीज को ध्यान रखिएगा।
श्यामरी, ब्यामा, मिढासन, सोनार, बेबस। इसके बाद आता है बगनेरी, बाना, उर्मिल, रनगवा, किलकिला रिवर है, ठीक है, कोपरा, वियरना। प्रमुख सहायक नदी इसकी जो है सोनार या सुनार भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इस सहायक नदियों में से पिछली बार भी ये प्रश्न पूछा गया था, कौन सी सहायक नदी है कौन सी नहीं है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। जलप्रपात, केन नदी पे पांडव जलप्रपात, पांडव जलप्रपात कहाँ, पन्ना जिला में है, ठीक है, तीस मीटर ऊंचा है पांडव जलप्रपात। इसके बाद आता है सजर। सजर एक बहुमूल्य पत्थर है जो इन्हीं नदियों के किनारे पाया जाता है, यहाँ से लेकर के और बांदा तक, ठीक है, कटनी से बांदा तक नदियों में पत्थर पाया जाता है, उसको सजर बोलते हैं। ये कीमती एक पत्थर होता है। बांध, इनमें कौन कौन सा बांध है देख लीजिए। रनगवा नदी पे रनगवा बांध, गंगऊ बांध, केन नदी पे सिमरी नदी के संगम पर, पन्ना टाइगर रिजर्व के अंदर, ठीक है। बरियारपुर डैम है, सिंहपुर बैराज है, बेनी सागर और कुटनी कोसक, कुटनी कोसक बांध। तो इस चीज को ध्यान में रखना है। ये बांध पूछे गए, कुटनी कोसक पिछली बार भी पूछा गया था, ठीक है, गंगाऊ बांध पूछा गया है, इस चीज को ध्यान में रखना है। केन परियोजना, केन परियोजना के बारे में आपको हम देखिए ये बता रहे हैं। ये यमुना है, ये बांदा है, बांदा में चिल्ली गांव के पास भोजहा गांव में मिलती है ये जा करके। और ये जो आपका रेड कलर से है ये केन नदी है। देखिए केन नदी कहाँ से निकली है, उद्गम कटनी से, रीठी तहसील में, कटनी में कैमूर पहाड़ी है, ठीक है, दमोह पहाड़ी भी उसको बोलते हैं। और यहाँ से ये पन्ना देखिए, पांडव जलप्रपात, गाथा जलप्रपात पन्ना में है, रनेह जलप्रपात छतरपुर में है। इसको सर्वश्रेष्ठ पर्यटन स्थल का 2017 में सर्वश्रेष्ठ पर्यटन स्थल का दर्जा भी दिया रनेह जलप्रपात को, पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद छतरपुर में दौधन बांध है, इसके बाद रनगवा नदी आगे मिलती है, उसके बाद उर्मिल नदी मिलती है, उर्मिल नदी पे उर्मिल परियोजना है, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान देना है, सहायक नदी है ये केन की। इसके बाद इसके अन्य नाम सुक्तिमती, कर्णवती, कैना, श्रवेणी, दर्णावती और कियाना। देखिए ये प्रश्न पूछे गए हैं, इनमें से भी किसी भी नाम से पूछा जा सकता है। केदार पर्वत पर देखिए जो अजयगढ़ का किला है, अजयगढ़ किला अजयपाल के द्वारा बनाया गया था, इसको मदर ऑफ खजुराहो भी कहते हैं। Most important question, mother of Khajuraho, Ajaigarh का किला। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान की जीवन रेखा कही जाती है, क्योंकि देखिए हमने दिखाया आपको ये पन्ना से होकर के पेंच, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान उससे होकर के गुजरती है, दक्षिण से उत्तर की ओर बहने वाली ये रिवर पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में 55 किलोमीटर दूरी, ये भी प्रश्न पूछा गया है कि नेशनल पार्क के अंदर कितना 55 किलोमीटर की दूरी ये नदी तय करती है, ठीक है। इसके बाद केन बेतवा लिंक की बात करते हैं। Ken Betwa link, Ken Betwa link project K B L P, eight year to complete, ठीक है। 2008 में परियोजना को राष्ट्रीय परियोजना घोषित किया गया और आठ समय का इसको आठ साल का समय इसके लिए निर्धारित किया गया था बनने के लिए। आप देख लीजिए ध्यान से, ये पिंक कलर की ये बेतवा रिवर है, ब्लू कलर की ये केन रिवर है, इन दोनों को जोड़ती हुई ये कैनाल लिंक जो ग्रीन कलर से डॉटेड है, ये लिंक है इसमें केन का पानी बेतवा में डाला जाना है, केन से पानी उठाना है और ये निवाड़ी के पास बेतवा में पड़ेगा ये, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में देना है। अब यहाँ पे क्या है, आप इस चीज़ को ध्यान से देखिए, ये कोठा बैराज, कोटा नहीं कोठा, कोठा बैराज मोस्ट इंपॉर्टेंट है कोठा बैराज। ये देखिए बेतवा नदी पे विदिशा में है। इसके और आगे चलेंगे तो अब देखेंगे ये जो राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य परियोजना के तहत पहली परियोजना थी, राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य परियोजना के तहत पहली इंटरलिंक परियोजना केन बेतवा लिंक 2008। इसके आगे देखिए ओर रिवर है, ओर रिवर के नाम पे लोअर ओर डैम बना हुआ है, ओर रिवर है, ओर रिवर के नाम पे लोअर ओर डैम है बेतवा के पास। इसके बाद निवाड़ी के पास ये बरवा सागर बनाती है। देखिए जहाँ पे लिंक है, जहाँ पे जो दोनों कैनालें टच करती हैं दोनों नदियों के बीच में, बरवा सागर यहाँ पे है निवाड़ी जिले में, ठीक है। इसके बाद हमीरपुर जिले में ये बेतवा मिल जाती है। अब इसके बाद हम देखेंगे, देखिए केन का जल बेतवा से ले जाया जाएगा और इसमें दो चरणों में ये योजना थी, चरण फर्स्ट और चरण सेकंड। चरण फर्स्ट में दौधन बांध, ये मैंने आपको यहाँ दिखाया, ये देखिए दौधन बांध, ये यहाँ पे पन्ना के पास पीछे आपने देखा होगा, ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये दौधन बांध छतरपुर में, ठीक है, दौधन बांध बनना था इसी परियोजना के तहत। इसके बाद लिंक सुरंग 221 किलोमीटर की नहर बननी थी और इनमें से दो किलोमीटर की अंडरग्राउंड सुरंग है, ठीक है ना। लिंक और सुरंग, अगर नहर पूछता है 221 किलोमीटर, सुरंग पूछता है दो किलोमीटर। इसके चरण दो में लोअर और बांध, ये और नदी पे जो लोअर और बांध है, बीना कॉम्प्लेक्स बनाना था, और कोठा बैराज जो हमने देखा ये कोठा बैराज, ये सेकंड चरण में बनने थे। इससे जो वार्षिक सिंचाई 10.62 लाख हेक्टेयर, जल विद्युत 103 मेगावाट और सौर ऊर्जा 227 मेगावाट बनाई जानी है, ठीक है। इसके सामने चुनौती थी दौधन बांध द्वारा 9000 हेक्टेयर क्षेत्र जो है दौधन बांध के द्वारा, इसमें पन्ना टाइगर रिजर्व का जो है क्षेत्र है 5803 हेक्टेयर पन्ना का था और बाकी अन्य गांवों का था, ये इसमें डूब में आ गया था, इसलिए इसमें टेक्निकल इसमें इनपुट में चुनौती थी इसके, ठीक है। फिर राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य परियोजना 30 परियोजना इसमें शामिल की जानी थी, 1980 में बनी थी राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य परियोजना, जिनमें से पहला जो प्रोजेक्ट है दो न, दो प्रकार की नदियों में बनना था, हिमालयी नदी में जो हिमालय की नदियां हैं उनमें से 14 नदियां शामिल थी, और प्रायद्वीपीय नदी विकास है इसमें 16 नदी लिंक शामिल थे, जिनमें से प्रायद्वीप नदी विकास में जो 16 लिंक थी उनमें से एक थी केन बेतवा लिंक, जो कि पहली भारतीय राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना के तहत पहली लिंक परियोजना अपने इंडिया में बनाई गई, ठीक है। इसके बाद देखिए इसमें भोजपुर मंदिर एवं साइक्लोपियन डैम रायसेन में बेतवा नदी के किनारे है, इसको ध्यान में रखना है। भोजपुर मंदिर और साइक्लोपियन डैम रायसेन जिले में बेतवा के किनारे है। इस भोजपुर मंदिर में उत्तर भारत का सबसे बड़ा शिवलिंग होने के कारण इसको तुलना इसकी किससे की जाती है, गुजरात के सोमनाथ में। तो अगर पूछता है मध्य प्रदेश का सोमनाथ कहाँ, तो भोजपुर मंदिर जिला रायसेन बेतवा नदी के किनारे। बेतवा के किनारे और कौन कौन से पर्यटन स्थल हैं, तो ओरछा की बात करें, ओरछा में बहुत सारी चीजें पहले ही पढ़ चुके हैं, कंचन घाट, जहांगीर महल, राय प्रवीण महल, पालकी महल, बुंदेला राजाओं की जो छतरियाँ हैं, राम राजा मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर, चंद्रशेखर आज़ाद, ये देखिएगा, चंद्रशेखर आज़ाद गुफा। इंपॉर्टेंट है, महात्मा गांधी की अस्थि का विसर्जन भी यहाँ किया गया बेतवा नदी में। और एक और तिलवाड़ा तिलवाड़ा एक जगह है जबलपुर के पास, जहाँ पे नर्मदा नदी में भी गांधी जी के अस्थियों का विसर्जन स्थल है। तो मध्य प्रदेश में दो स्थल हैं, इसको याद रखना है, तिलवाड़ा जबलपुर नर्मदा नदी पे और ये आपका ओरछा बेतवा नदी पे, ठीक है। इसके बाद इसी नदी पे देखिए परीक्षा बाँध है, रानी लक्ष्मीबाई बाँध या इसी को माटा टीला बाँध भी कहते हैं, और देवगढ़ का किला जिसको बेतवा का आइसलैंड कहते हैं, ये देखिए ठुकवा बाँध था, ठुकवा बाँध के कारण ये जलमग्न होने से बेतवा का आइसलैंड ये डूब गया है इस समय, इसे बेसवा का आइसलैंड कहा जाता था किसको? देवगढ़ के किले को, देवगढ़ का किला। दशावतार मंदिर, रणछोड़ मंदिर यहीं पे है बेतवा नदी के किनारे, इसको ध्यान में रखना, इसमें से प्रश्न पूछे जाते हैं। अब आ जाते हैं सिंध नदी। सिंध नदी विंध्याचल पर्वत श्रेणी के सिरोंज तहसील से, विदिशा के सिरोंज तहसील से, यही सिरोंज है जो राजस्थान से हमने लिया था, ठीक है। तो विंध्याचल श्रेणी के विदिशा से सिरोंज तहसील से निकलती है सिंध नदी और जा करके यमुना से मिल जाती है इटावा में कुंवारी और सिंध के साथ। पहले कुंवारी मिलती है, फिर दोनों मिलके यमुना में मिल जाती हैं। अब सहायक नदी की बात करें, सहायक नदी में देखिए पार्वती है, आष्टा, आष्टा एक जगह है सीहोर जिले में, वहां से निकलती है पार्वती, इसकी सहायक नदी है नन, महुअर, मधुमती या मधुवेणी शिवपुरी से निकलती है, कुंद कुमारी और पाहुज, पाहुज टीकमगढ़ से निकलती है। इनको याद रखना, इसकी सहायक नदियां हैं। दतिया का बालाजी सूर्य मंदिर, बालाजी सूर्य मंदिर पाहुज नदी के किनारे है। दतिया का बालाजी सूर्य मंदिर पाहुज नदी के किनारे है, झांसी में पाहुज बांध है और इस पाहुज नदी को पुष्पावती नदी भी कहते हैं, पूछा गया है पुष्पावती नदी, ठीक है। और यही एक नदी है जो गुना को दो भागों में डिवाइड करती है, ठीक है, पूर्व और पश्चिम भागों में खड़ा खड़ा डिवाइड करती है, टू पार्ट्स में, किस जिले को? गुना जिले को। और एक चीज और आपको बता दें कि इसी में, इसी में, इसी में मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा नदी पुल ढाई किलोमीटर का, 2.5 किलोमीटर का सिंध नदी पे बनाया गया है। कहाँ पे? सिंध नदी पे, शिवपुरी में। ये अभी लेटेस्ट डेटा है, इसके पहले कौन था आपको पता होना चाहिए, तवा ब्रिज होशंगाबाद, नर्मदा नर्मदा पे बनाया गया। इसका फर्स्ट रैंकिंग थी 1.13 किलोमीटर, अब क्या है 2.5 किलोमीटर सिंध नदी पे देख लीजिए आप पुल, ठीक है, शिवपुरी में। इसके बाद बात करते हैं कि लेटेस्ट चंबल नदी पे मंदसौर में एक पुल प्रस्तावित है जिसकी 4.3, ये सबसे लंबा बड़ा पुल होगा अगर बन जाएगा तो, 4.3 किलोमीटर का मंदसौर में चंबल नदी पर, ठीक। जलप्रपात, जलप्रपात में आप आ जाइए, पावा जलप्रपात, सुल्तानगढ़ जलप्रपात, भूराखो जलप्रपात, तीनों शिवपुरी में है, तीनों शिवपुरी में है सिंध नदी पे। पावा, सुल्तानगढ़ और भूराखो, सेवड़ा बांध, सनकुआं, सनकुआं का मेला दतिया में लगता है, ठीक है। और दतिया, ये सारे जो शहर हैं ये किसके किनारे? सिंध नदी पे, ठीक है। इसके बाद आते हैं टोंस, तमसा, ताओन नदी 320 किलोमीटर लंबी। सबसे पहला प्रश्न पूछा गया ये ताओन नदी, कोई नहीं जान रहा था ताओन नदी, तमसा, इसी को तमस, तमस भी बोलते हैं, तमसा बोलते हैं, टोंस बोलते हैं, ताओन नदी है, ठीक है। 320 किलोमीटर, कैमूर पहाड़ी मैहर सब जिला सतना से निकलने वाली ये नदी सिरसा में जाकर के गंगा से मिल जाती है। ये देखिए गंगा है, ये ये ग्रीन कलर की, ये इधर देखिए टोन्स है मैहर में, कैमूर पहाड़ी से निकली, ठीक है। आगे टोन्स परियोजना पूर्वा जलप्रपात होते हुए बनाते हुए गंगा नदी पे जाके सिरसा के पास, इलाहाबाद से 30 किलोमीटर सिरसा है, वहां पे मिल जाती। सोन नदी, सोन नदी अमरकंटक से पहाड़ी से मैकाल पर्वत से निकलने वाली ये नदी समापन गंगा में पटना के समूह दानापुर एक जगह है, दीनापुर दानापुर बोलते हैं उसको, दानापुर एक जगह है जहाँ पे पटना गंगा मिल जाती है, ठीक है, तो गंगा से मिल जाती है। तो गंगा की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय सहायक नदी, प्रायद्वीपीय मतलब जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र से निकलने वाली गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गंगा की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय सहायक नदी सोन, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं सोन नदी सर्वेक्षणकर्ता निसार अहमद थे। सोन को नंद, सुवर्ण, सोनपालिका, सुभागदी, सोवा, टालमी ने इसको सोवा नाम दिया था। हिरण्यवा, हिरण्य का मतलब होता है सोना, सोना और सोनभद्र, ठीक है, इसमें सोना बहुत ज्यादा पाया जाता था रेत के कणों में। ये देखिए ये सोन नदी है, ये सोन है, इसी पे बाणसागर परियोजना है। देखिए जोहिला रिवर जाके मिल रही है बाणसागर परियोजना, ठीक। इसके बाद आगे सोनभद्र पे जाकर के रिहंद मिल रही है और पटना दानापुर में आरा के पास ये जाके मिल जाती है गंगा से, ठीक है। 780 किलोमीटर लंबी, जिनमें से मध्य प्रदेश में 509 किलोमीटर चलती है ये, और कैमूर एवं छोटा नागपुर पठार की सीमा बनाती है। कैमूर का पठार इधर ही है और पटना के आगे छोटा नागपुर का पठार है, उन दोनों की सीमा कौन बनाती है? सोन नदी। सहायक नदी में देखिए सबसे प्रमुख है जोहिला, जोहिला के बाद गोपद, रिहंद, कन्हार, उत्तरी कोयल और घग्गर, ये घग्गर रिवर, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान में रखना है। सोन घड़ियाल अभ्यारण्य, इसमें दुर्लभ कछुआ प्रजाति पाई जाती है। नेहरू सेतु इसी नदी पे, सोन नदी पे बना हुआ, बिहार में बना पुल 3.55 किलोमीटर सोन नदी पे बिहार में। और कोइलवर पुल रेल सड़क पुल है पटना के पास, सोन नदी पे बना हुआ, दोनों सेतु पूछे गए हैं, ठीक है। बाण सागर परियोजना के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। बाण सागर परियोजना अठहत्तर में शुरू हुई, देवलौन कस्बे में, ये आपका शहडोल जिले में आता है। 435 मेगावाट यहाँ से इलेक्ट्रिक है। 25 सितंबर 2006 को अटल जी ने, जब अटल जी द्वारा देश को समर्पित किया गया था। ऋषि बाणभट्ट की तपस तपोस्थली भी रही है, इसीलिए इनके नाम पे बाणसागर नाम पड़ा। एमपी, यूपी और बिहार का दो एक एक पचास परसेंट, पच्चीस परसेंट और पच्चीस परसेंट हिस्सा है क्रमशः। गोपद में गोंड सिंचाई परियोजना, ये भी पूछा गया, सिंगरौली में है। गोंड सिंचाई परियोजना किस नदी में है? गोपद नदी में है, ठीक है। 2019 में इसका शुभारंभ किया गया। और इसके बाद आते हैं नर्मदा अपवाह तंत्र पे। सबसे बड़ा अपवाह तंत्र मतलब मध्य प्रदेश की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे महत्वपूर्ण, सबसे बड़ा तो गंगा अपवाह तंत्र है, परंतु सबसे महत्वपूर्ण नर्मदा अपवाह तंत्र ये मध्य प्रदेश का दूसरा सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है, पचासी हज़ार नौ सौ तीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में, जिसमें से इस पूरे अपवाह तंत्र का 89 या 90 परसेंट करीब मध्य प्रदेश में है। बाकी का जो क्षेत्र है मध्य प्रदेश के अलावा गुजरात और महाराष्ट्र में है। मध्य प्रदेश के 16 जिलों से बहती है, मध्य धोखा मत खाइएगा, 15 जिले नहीं है, 16 जिलों से बहती है। अनूपपुर पहले से शुरू होती है और अलीराजपुर से मध्य प्रदेश को निकल जाती है, ठीक है, गुजरात की ओर। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। डेंड्राइटिक पैटर्न वृक्ष की तरह वृक्षानुमा अपवाह तंत्र इसका होता है। रेह मिट्टी पाई जाती है इसके किनारों में, रेह मिट्टी, ठीक है, रेह मिट्टी। उद्गम इसका पुष्पराजगढ़ तहसील की मैकाल पर्वत है, पुष्पराजगढ़ तहसील, माई की बगिया, सरस्वती सरोवर है, वहाँ पे वहाँ से निकलती है। और भड़ोच के निकट कैम्बे कैम्बे की खाड़ी या खंबात की खाड़ी एक ही चीज़ है, समापन हो जाता है अरब सागर में। 27 किलोमीटर का एस्चुरी बनाती है ज्वार नदमुख, सेवेंटी ट्वेंटी सेवन किलोमीटर, सत्ताईस किलोमीटर लंबा जो है एस्चुरी बनाती है, ठीक है। इसके बाद नाम इसका सोन प्रभावा रघुवंशम कालिदास में अगर देखें, कालिदास के लिए रघुवंशम में सोन प्रभावा है, मेघदूत में रेवा नाम है, टॉलमी ने नामदासो नाम दिया, शिवपुत्री सोमादोमी निर्बुद्धा और कावेरी, ओमकारेश्वर में इसको कावेरी बोलते हैं, सिर्फ ओमकारेश्वर में ध्यान रखिएगा, क्वारी, ठीक है। इसकी लंबाई 1312 किलोमीटर, मध्य प्रदेश में 1077, गुजरात में 161 और महाराष्ट्र में 74 किलोमीटर। भ्रंश घाटी में बहती है, मतलब दोनों ओर से पहाड़ों को काट करके एक रिफ्ट वैली बनाती है, खड़ा ढाल होता है उनमें बीच में, और बीच से नदी बहती है। एक तरफ दक्षिण की ओर सतपुड़ा पर्वत और उत्तर की ओर विंध्याचल पर्वत है इसके। डायनासोर, एक डायनासोर इसके किनारे पाया गया था, राजा सौरस। राजा सौरस के अवशेष जो है नर्मदा के किनारे जो है लम्हेटा की पहाड़ियां जबलपुर के पास है, वहां पे सुरेश श्रीवास्तव ने खोजा था बयासी चौरासी में। ये मांसाहारी डायनासोर था। और सीहोर के पास हथनौरा एक जगह है जहां पे प्राचीन मानव के अवशेष उन्नीस सौ बयासी में डॉक्टर अरुण, अरुण सोनकिया ने इसको ढूंढा था और इसको नर्मदा मानव नाम दिया गया, पाषाणकालीन मानव की अस्थियां, है ना, ठीक है। अब इसके बाद नर्मदा घाटी सर्वेक्षण करता है, एच डी सांकलिया का नाम आता है, आर बी जोशी का नाम आता है, मैक्राउन का नाम आता है, ये सभी नाम है पूछे जा सकते हैं और पूछे गए हैं एच डी सांकलिया का नाम, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी तीन मई 2017 में इसको जीवित नदी का दर्जा दिया गया। अगर भारत की दृष्टि से देखें तो पांचवी बड़ी नदी है ये, पांचवी बड़ी नदी है। सहायक नदियों में कुल इक्कीस इकतालीस सहायक नदियां हैं, जिनमें 19 बाईं तरफ से और 22 दाईं तरफ से होती है। बाईं तरफ की नदियां हैं बरनार, बंजर, शेर, शक्कर, दूधी, देनवा, तवा, गोई, गंजाल। और अगर दाईं तरफ की बात करें तो हिरण, हथनी, तंदोली, बारना। बारना नारद की तपोस्थली थी, बारना नदी नारद की तपोस्थली, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चंद्र चंद्रकेशर, कन्हार, मान, ऊंटी, चोरल और सिप, ठीक है। इस चीज को ध्यान में देना है और ये चीजें हमें आनी चाहिए, ठीक है। आदमगढ़, आदमगढ़ शैलाश्रय, आदमगढ़ शैलाश्रय होशंगाबाद में है, यहाँ पशुपालन के साक्ष्य मिले थे। बारना, बामन, बामन गंगा नदी कहाँ पे आपको पता है, ये है जहाँ धुआंधार जलप्रपात मिलता है ना, पंचवटी एक जगह है वहीं पे नर्मदा से बामन गंगा का संगम है वहाँ पे, ठीक है। इसके बाद आता है नर्मदा के जिले और उसमें इंपॉर्टेंट जो चीज़ें वो हम बताते चलेंगे। पहला जिला अनूपपुर, आपका कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगा यहाँ से कितने जिले हैं। अनूपपुर में देख लीजिए आप, कपिल धारा, दूध धारा, कपिल धारा कपिल ऋषि, दूध धारा दुर्वासा ऋषि की तपोस्थली, दुर्गा धारा भी यहीं पे है, कम से पंद्रह मीटर ऊंचे हैं दोनों, ठीक है। इसके बाद डिंडोरी जिला है, डिंडोरी के बाद मंडला, मंडला में कुंडली के आकार में देखिए जैसे दिखा है ना पूरे जिले को यू आकार में घेर लेती है। इसको प्रायद्वीपीय, इसी कारण से प्रायद्वीपीय जिला भी मंडला को कहा जाता है। प्रायद्वीपीय जिला या प्रायद्वीपीय क्षेत्र वो क्षेत्र होता है जो तीन तरफ़ से पानी से घिरा होता है। तो नर्मदे, नर्मदा नदी इसको पूरा कुंडली की तरह घेर लेती है, इसलिए इसको प्रायद्वीपीय जिला भी बोलते हैं। इसके बाद सिवनी जाती, सिवनी से जाती जबलपुर, और जबलपुर में रानी अवंती बाई बरगी डैम, भेड़ाघाट, पंचवटी, बंदर कूदनी, लम्हेटा पहाड़ियाँ, धुआंधार जलप्रपात, तिलवाड़ा, गांधी जी की अस्थियाँ यहाँ विसर्जन हुई थी तिलवाड़ा, पहले मैंने बताया है। निगरी, निगरी के बाद चौंसठ योगिनी मंदिर, यक्षिणी देवी की मंदिर है, प्रतिमा है यहाँ पे, इसको औरंगज़ेब ने काट दिया था। यह चौसठ योगिनी मंदिर, ये मुरैना में भी है, ठीक है, ये खजुराहो में भी है, इसको ध्यान देना है, और खजुराहो और मुरैना में भी है, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं इस पे नरसिंहपुर जिले में। नरसिंहपुर जिले में जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं याद रखनी है आपको, बरमान घाट, बरमान का मेला, तेरह दिन का मेला, बरमान का मेला तेरह दिन का होता है। यहीं पे अर्जुन कुंड, भीम कुंड, सतधारा, सूरज कुंड और भूत कुंड मिलते हैं। रायसेन, रायसेन नर्मदा का सबसे लंबी सीमा बनाने वाला जिला, प्रश्न पूछा गया है, ऐसा कौन सा जिला है जिसकी सीमा सबसे ज्यादा नर्मदा बनाती है? नर्मदा द्वारा सबसे लंबी सीमा किस जिले की बनती है? रायसेन जिला। सीहोर, सीहोर के हथनौरों में नर्मदा मानव, अरुण सोनकिया का आपने नाम सुना, डायनासोर जो जीवाश्म है इसकी चर्चा हुई। और छिपानेर, छिपानेर सिंचाई परियोजना भी सीहोर में है, ठीक है। इसके बाद हम आते हैं हरदा या देवास और सीहोर, ये तीनों की परियोजना, छिपानेर परियोजना, होशंगाबाद, होशंगाबाद में पूछे गए हैं सेठानी घाट, इसके किनारे विवेकानंद घाट, कोरी घाट, आंवला घाट, आंवली घाट सीहोर में है। और यहीं पे एक नर नारायण नाम की एक जगह है, नानपा गांव कहलाता है, होशंगाबाद में ही पूछा गया प्रश्न, नर नारायण, नर नारायण दोनों कहाँ मिले थे? तो नानपा गांव, नानपा गांव होशंगाबाद। देवास की बात करें तो नर्मदा के किनारे सीता माता मंदिर, सीता समाधि स्थल, घोड़ा पछाड़, धर्मेश्वर महादेव मंदिर, बालासुर की तपोभूमि भी है ये, ठीक है। धाराजी स्थल भी उदयपुर देवास जिले में ही है, नेमावर देवास जिले में ही है। यहाँ पे नर्मदा नाभि कुंड सिद्ध क्षेत्र है, सिद्ध क्षेत्र यहाँ पे सिद्धेश्वर महादेव मंदिर है, नर्मदा का मध्य बिंदु कहलाता है ये, ठीक है। दिगंबर जैन मंदिर भी यहीं पास में है नेमावर के, तो देवास जिले की ये प्रमुख चीजें। और हरदा में हंडिया घाट प्रसिद्ध है। इसके बाद खंडवा, खंडवा बारहवां जिला पहुंच गए हम। खंडवा में बहुत इंपॉर्टेंट पुनासा डैम, मध्य प्रदेश में नर्मदा द्वारा बनाया गया सबसे बड़ा बांध मध्य प्रदेश में। अगर सिर्फ नर्मदा पूछता है तो गुजरात में जो सरदार सरोवर है वो सबसे बड़ा बांध होगा। अगर मध्य प्रदेश में पूछता है तो इंदिरा गांधी पुनासा, ठीक है। पुनासा को नर्मदा नर भी कहा जाता है। चौरासी में इंदिरा जी ने इसका उद्घाटन किया था। एक हज़ार मेगावाट, मेगावाट यहाँ से विद्युत उत्पादन हो रहा है। एक सौ पच्चीस मेगावाट की आठ यूनिट है। इसी के कारण डूब क्षेत्र में आने का नए हरसूद का निर्माण हुआ है। नर्मदा बचाओ आंदोलन में इसी के कारण यहाँ से मेधा पाटकर, बाबा आमटे, शबाना आजमी, सुंदरलाल बहुगुणा, अरुंधति राय आदि ने इसमें सहयोग किया था नर्मदा बचाओ में। ओमकारेश्वर बांध आगे इसी में है। माता घाट, सैलानी टापू, पाँच सौ ओमकारेश्वर जो बांध है वहाँ माता घाट है, एक सैलानी टापू, 520 मेगावाट बिजली निकलती है, 2004 से शुरू है। इसी को मानधाता क्षेत्र कहते हैं। मानधाता इक्ष्वाकु वंश के राजा थे जिनके पुत्र, ये पौत्र थे, पुत्र थे कौन? पुष्प पुरुकुत्स। पुरुकुत्स नर्मदा के नर्मदा से शादी किसकी होती है? पुरुकुत्स की। तो पुरुकुत्स किस वंश के थे? इक्ष्वाकु वंश के थे, ठीक है ना। मानधाता उन्हीं के पूर्वज पैतृक जो पे पित, उनका नाम था राजा के, ठीक है। हनुमंतिया टापू यहीं पे है, इसी बात को ध्यान में रखना है। मध्य प्रदेश का पर्यटन स्थल सुक्ता बांध और दर्दी जलप्रपात, हनुमंतिया टापू, खंडवा, दर्दी जलप्रपात, खंडवा, ओंकारेश्वर डैम खंडवा, मध्य प्रदेश का जल पर्यटन स्थल हनुमंतिया खंडवा, सुक्ता बांध खंडवा, मांधाता क्षेत्र खंडवा, इस चीज को भूलना नहीं। खरगोन, खरगोन में महेश्वर बांध, सहस्त्रधारा जलप्रपात, इसको ध्यान रखना है। सहस्त्रधारा जलप्रपात नर्मदा द्वारा बनाया गया जलप्रपात महेश्वर बांध के साथ ही ये देखिए खरगोन में है। साटक बांध, दजला देवड़ा बांध, ये भी खरगोन में है। महेश्वर घाट नर्मदा नदी का सबसे बड़ा घाट, प्रश्न पूछा गया नर्मदा का सबसे बड़ा, अभी बहुत सारे तिलवाला घाट पढ़े आपने, सेठानी घाट, विवेकानंद, सबसे बड़ा घाट महेश्वर घाट, नर्मदा का सबसे बड़ा घाट। यहीं पे निमाड़ उत्सव की शुरुआत होती है, इसी महेश्वर घाट के पास में अहिल्या घाट है, देखिए अहिल्या घाट, वहीं से निमाड़ उत्सव की शुरुआत होती है। इसके बाद आते हैं शालीवाहन मंदिर, इसको स्वर्ण मंदिर भी कहा जाता है, महेश्वर में है। शालीवाहन मंदिर महेश्वर में है। महेश्वर किसमें? खरगोन जिले में। बिलवा मतेश्वर मंदिर, बिलवा मतेश्वर महादेव मंदिर टापू में, धर्मपुरी, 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 खरगोन, ये धार आ गया, ठीक है। धर्मपुरी में बिलवा मतेश्वर मंदिर टापू में बना हुआ है, धर्मपुरी में धार जिले में। नागेश्वर की छतरी रानी रूपमती जो थी बाज बहादुर की प्रेमिका, वो नर्मदा दर्शन के लिए इसी नागेश्वर की छतरी में आती थी, ये धार जिले में है। और कोटेश्वर कोदड़ा, ये भी कुच्छी, धार जिले कुच्छी के पास चंदनखेड़ी एक गाँव वहाँ पे है, धार जिले के पास। मेघनाथ की तपोस्थली, मेघनाथ की तपोस्थली, ठीक है। और मेघनाथ घाट भी यहीं पे है, कहाँ पे? धार में। तो बड़वानी की बात करते हैं, मध्य प्रदेश की एकमात्र सौंफ मंडी जो है बड़वानी में है। अलीराजपुर पहुंच चुके हैं आप, सोलहवां जिला, जोबट परियोजना, ठीक है। नर्मदा नदी संबंधित पुस्तकों की बात करें तो अमलेलाल बेगड़ नर्मदा पुत्र कहे जाते हैं। इनकी कुछ किताबें हैं, सौंदर्य की नदी नर्मदा, अमृतस्य नर्मदा, तीरे तीरे नर्मदा, नर्मदा तुम कितनी सुंदर हो, Narmada river of beauty, the Narmada river of joy, और पंकज श्रीवास्तव द्वारा जंगल रहे ताकि नर्मदा बहे, और सुहास लिमये के द्वारा नर्मदे हर हर नर्मदे। ये कुछ किताबें थी जो प्रश्न में पत्र में पूछी गई हैं। इसके बाद आते हैं शक्कर नदी। शक्कर नदी देखिए, ये नर्मदा की सहायक नदी और अमरवाला नरसिंहपुर से निकलने वाली नदी, संगमेश्वर महादेव का मंदिर और चिंकी परियोजना प्रस्तावित है इसी नदी पे, चिंकी परियोजना और संगमेश्वर मंदिर, नरसिंहपुर, शक्कर नदी, ठीक है। इसके बाद सीतारेवा नदी, सीतारेवा नदी छिंदवाड़ा से निकलती है, इसको बाराही गंगा भी बोलते हैं। इस पे आप देख लीजिए ध्यान से, ये जाके नरसिंहपुर में मिल जाती है नर्मदा से। और सावल खेड़ा बांध इसी में है, सावल खेड़ा बांध सीता रेवा नदी छिंद, ठीक है, छिंदवाड़ा में सावल खेड़ा बांध निर्माणाधीन छिंदवाड़ा में सावल खेड़ा बांध सीता रेवा नदी। तवा नदी होशंगाबाद सतपुड़ा पर्वत की महादेव पर्वत से कालीभीत पहाड़ी से निकलती है और बांद्रा भान के पास आकर के नर्मदा से मिलती है। एक सौ बहत्तर किलोमीटर लंबी ये नदी। सहायक नदी की बात करें तो सुख है तवा, सुख तवा, मालनी, देनवा। जलप्रपात की बात करें तो देखिए यहाँ पे आपका जलप्रपात मिलेगा डचेज, अप्सरा, बीफाल, जमुना, रजत, जलप्रपात, ठीक है। नमामि गंगे यात्रा, ये एक यात्रा हुई थी 148 दिन चली थी 16 जिलों में 3350 किलोमीटर 11 दिसंबर 2016 से 15 मई 2017 तक 148 डेज़, ठीक है ना। तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है। लगभग पाँच महीने की यात्रा थी ये। और इसके बाद इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं ताप्ती। ताप, दो अपवाह तंत्र हो गए, नर्मदा हो गया आपका और आपका गंगा हो गया। ताप्ती पे आते हैं। ताप्ती जो है बैतूल जिला, सतपुड़ा पर्वत की काली सिंध पहाड़ी की सबसे ऊँची चोटी मुल्ताई चोटी से निकलने वाली नदी बैतूल जिला से भ्रंश घाटी में बहती है। समानांतर किसके? किसके समानांतर? नर्मदा के समानांतर, ठीक है। इस चीज को ध्यान देना है। सूर्यपुत्री, सुरसुता, तापी, पयोष्णी, गर्म जल, गर्म जल वाली नदी भी इसको कहा जाता है। 724 किलोमीटर लंबाई, मध्य प्रदेश में 279, महाराष्ट्र में 270, गुजरात में 175, अपवाह तंत्र चौंसठ हजार आठ सौ चौहत्तर वर्ग किलोमीटर। मध्य प्रदेश में बहुत कम अपवाह तंत्र है इसका, सिर्फ 10,000 किलोमीटर ही है, 9,800। मध्य प्रदेश महाराष्ट्र की प्राकृतिक सीमा बनाती है। गुजरात में इसी पे रज्ज सेतु और स्वाली बंदरगाह पूछा गया है, स्वाली बंदरगाह रज्ज सेतु, ठीक है, कहाँ पे है? गुजरात में है। किस नदी पे? ताप्ती पे है। अनुगामी प्रवाह तंत्र नर्मदा का अनुसरण करती है, जैसे जैसे नर्मदा आगे बढ़ती है घूमती है उसी तरह ये भी घूमती है, इसीलिए इसको अनुगामी अपवाह तंत्र की संज्ञा दी जाती है। इसकी सहायक नदियों में देखिए पूर्णा, गिरना, सुक्ता, पेनगंगा, उकाई, अनेर, अम्बोरा, तितुर, सुआ, पंजारा, मिथोला, मिधोला भी बोलते हैं, बोरी, बाकी, बुरई, काली भीत और उतावली। मध्य प्रदेश की दूसरी नदी जो बीहड़ का निर्माण करती, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट, एक थी चंबल और दूसरा ये बैतूल जिले में भैंसदेही के पठार में बीहड़ का निर्माण करती है, ठीक है। इसके तट पर कौन कौन से जिले हैं? बैतूल है, बुरहानपुर, दो जिले मिलते हैं। सूर्यकुंड, शनिकुंड, नारद कुंड, नारद कुंड, ताप्ती कुंड, नागा बाबा कुंड, पाप कुंड, धर्म कुंड, सात पौराणिक कुंड यहीं पे मिलते हैं। स्थल मुल्ताई इसी के किनारे है, नेपानगर, बुरहानपुर, सूरत और बैतूल, ये सारे शहर ताप्ती के किनारे हैं। तो बाँध ताप्ती में पारसडोह बाँध बैतूल जिले में 1612 मीटर लंबा, 27 मीटर ऊंचा, 2017 में शिवराज सिंह के द्वारा इसकी शिलान्यास हुआ। चंदूरा या चंदोरा बाँध भी बैतूल में है 2002 में। काकरापार, काकरापार गुजरात में मांडवी और ताप्ती के ताप्ती नदी पे मांडवी स्थान पे बना हुआ है काकरापार। और काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र गुजरात के तापी जिला में है, ये ध्यान देना, कनाडा तकनीकी भी है, ठीक। काकरापार परमाणु संयंत्र गुजरात। उकाई परियोजना ताप्ती नदी, ताप्ती नदी पे बनी हुई 1971 की योजना जिसमें 300 मेगावाट बिजली बन रही है। स्वाली बंदरगाह ब्रिटिश कालीन प्राचीन नदी बंदरगाह, इस चीज को ध्यान रखना, बाकी बंदरगाह होते हैं समुद्रों में। प्राचीन ब्रिटिश कालीन नदी बंदरगाह अगर पूछता है तो स्वाली गुजरात, ठीक है ना। और यहीं पर 1912 में जहांगीर, जहांगीर के शासनकाल में स्वाली या स्वाली की लड़ाई हुई थी पुर्तगाली और अंग्रेज के बीच में, ठीक है। तो ये रहा आपका मैप। ये मुल्ताई नदी देखिए, मुल्ताई से उद्गम हुआ, आगे चंदूरा बाँध बना, फिर पारस डो बाँध बना, फिर इसके बाद सुक्ता नदी भुसावल में आके मिली, पेनगंगा मिली, पूर्णा मिली, काकरापार और उकाई और अंत में जाकर के ये खंबा, ये आपका उसमें मिल जाती है, ठीक है। इसके बाद इसके बाद इसमें एक चीज़ हम ये देखते हैं कि जैसे ये मिलती है खंभात की खाड़ी में तो ये भी ईश्वरी बनाती है, ठीक है। खंभात की खाड़ी में जाके वो ईश्वरी बना लेगी, ये भी नर्मदा की तरह। गोदावरी तंत्र है, इसमें पाँच उपतंत्र हैं। देखिए गंगा में तीन थे, सोन, टोंस और आपका यमुना, और गोदावरी में पाँच है, बेनगंगा, बावनथड़ी, कन्हान, बाघ और पेंच। इसमें हम शुरू करते हैं गोदावरी के उद्गम से त्र्यंबकेश्वर, नासिक, महाराष्ट्र से ये निकलती है और बंगाल की खाड़ी में मिलती है। दक्षिण भारत की गंगा, वृद्ध गंगा या बूढ़ी गंगा कही जाती है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। भारत की अगर पूछता है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर। इसके बाद अगर मध्य प्रदेश की सबसे लंबी प्रायद्वीपीय नदी पूछता है तो कौन सा है? ये आपका है, ठीक है। इसके बाद इसके बाद आपका आता है अपवाह क्षेत्र, देख लीजिए तेईस हजार, मध्य प्रदेश में छह सौ बहुत कम है, छह सौ तैंतीस। नदियां इसकी जो सहायक नदी है इंद्रावती, बेनगंगा, बावनथड़ी, बाघ और पेंच। बेनगंगा की बात करें ये देखिए परसवाड़ा पठार सतपुड़ा श्रेणी जिला सिवनी से निकलती है। कौन? बेनगंगा, जिला सिवनी, मुंडारा गांव। रजोरा ताल से 570 किलोमीटर लंबी नदी बेनगंगा का नाम है बेवा, दीदी, वैन्या, बैनी और बैना, ठीक है। महाराष्ट्र के महाराष्ट्र में भंडारा में वर्धा नदी से मिल जाती है। इसके संगम को प्राणहिता कहते हैं। सिवनी की जीवन रेखा भी कहलाती है। ये देख लीजिए यहाँ पे, ये ये है आपकी वर्धा नदी इधर से आ रही है और ये इधर से देखिए सिवनी में उद्गम हुआ वेनगंगा। वेनगंगा में देखिए नहर है, संजय गांधी परियोजना, ठीक है। फिर इसके बाद देख ली धुती बांध है बालाघाट में। फिर इसके बाद बावनथड़ी, देव नदी, चंदन नदी आके मिल रही हैं। इसके बाद गांगुल जलप्रपात बन रहा है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा में देखिए कुलबेहरा और पेंच मिल जाती हैं कान्हा नदी पे जाकर के कान्हन मिल जाती है फिर किसमें, ये आपका बेनगंगा में, ठीक है। तो मध्य प्रदेश की पहली नहर कौन सी थी अगर पूछा जाता है तो बेनगंगा, 1923 में बनी बेनगंगा नहर किस नदी पे है, किस नदी पे है? बेनगंगा नदी पे, ठीक है। <clears throat> तो ये वर्धा आ गई, वर्धा मिल गई, क्या बन गया, दोनों का नाम हो गया प्राणहिता, वर्धा और कौन, बेनगंगा, प्राणहिता के नाम से फिर आगे जाके गोदावरी मिल जाती है, ठीक है। अब इसके बाद हम देखते हैं इसमें थोड़ा सा भीमगढ़ बांध, जो संजय सरोवर बांध है इसको भीमगढ़ बांध भी बोलते हैं। उन्नीस सौ बहत्तर तो बेनगंगा बना हुआ सिवनी में छपारा के पास एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध, एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध, एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध संजय सरोवर बांध, भीमगढ़ बांध, भीमगढ़ बांध जिला सिवनी। धुती बांध, धुती बांध देखिए बालाघाट में आपको चार बांध मिलेंगे, दो बांध मिलेंगे, दो जलप्रपात, धुती बांध, मलधर, नेहरा सेरा और गांगोल। ये देख लीजिए बालाघाट में है धुती बांध, मलधर जो है देव नदी पे जलप्रपात है और गांगुल जो है वेनगंगा पे है, नेहल सेरा बांध चंदन नदी पे है, ये वेन, ठीक है, ये बालाघाट में।
पूछा गया है। प्राणहिता वर्धा एवं बेनगंगा का संगम महाराष्ट्र के भंडारा में होता है, प्राणहिता के नाम से जाना जाता है। वर्धा नदी बैतूल की मुल्ताई से, जहाँ से ताप्ती नदी निकलती है वहाँ से है। मुल्ताई के वर्धन शिखर है, वहाँ पे एक वर्धन शिखर, मुल्ताई के वर्धन शिखर 811 मीटर ऊंचा पर्वत है, 525 किलोमीटर। वर्धा नदी की लंबाई अपवाह तंत्र चौबीस हजार किलोमीटर। और सहायक नदी की बात करें तो बेना, जाम, इराई, मुड़ू, वेरी, हिर्री, वेमुला, ठीक है। प्राणहिता, वेनगंगा, वर्धा का संगम बहुत इंपॉर्टेंट है, प्राणहिता पूछा गया। पेंच, छिंदवाड़ा के सतपुड़ा पर्वत से छिंदवाड़ा से निकलने वाली पेंच सिवनी के पेंच राष्ट्रीय उद्यान से प्रवाहित होती है। महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की सीमा का निर्धारण करते हुए ये दो सौ चौहत्तर किलोमीटर की यात्रा करती है। मध्य प्रदेश में 206 किलोमीटर इसकी लंबाई। ये देखिए बेनगंगा, इसकी सहायक नदी छिंदवाड़ा से तीन नदियां, पेंच, कुलबेहरा और काहा कान्हन। इसके बाद आता है तालता तोतला डोह बांध, नागपुर की जीवन रेखा कहलाती है। नागपुर में पेंच नदी पर बना हुआ तोतला डोह बांध नागपुर की जीवन रेखा, कुलबेहरा छिंदवाड़ा छिंदवाड़ा की जीवन रेखा और वेनगंगा सिवनी की जीवन रेखा। इसके बाद महानदी अपवाह तंत्र में आ जाते हैं। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अपवाह तंत्र, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा अपवाह तंत्र मध्य प्रदेश में सिर्फ एक सौ चौवन किलोमीटर है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। और छत्तीसगढ़ से निकलने अमरकंटक की पहाड़ी, सिहावा की पहाड़ी से निकलती महानदी और छत्तीसगढ़ से निकलती, इस चीज़ को ध्यान में देना है। इसका जो अपवाह तंत्र सबसे ज़्यादा उड़ीसा में है, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ मिला के तिरपन परसेंट है। सहायक नदी बाईं ओर से शिवनाथ, हसदो, हसदो अनूपपुर में से निकलती है, मांड, ईब, और दाईं ओर से लोंग, जोंक, तेल, ठीक है। इसके बाद आता है शिवना नदी, चित्तौड़गढ़ के अरनोद से निकलने वाली शिवना ग्राम से ये नदी मंदसौर इसी के किनारे है। चोसला गांव, चोसला बांध भी इसी में है। तापेश्वर मंदिर और पशुपतिनाथ मंदिर भी महेश्वर में है, जो वो किसके के शिवना नदी के किनारे है, ठीक है। समोली नदी, समोली नदी भी मंदसौर से ही निकलती है और मंदसौर में शिवना से जाकर के मिल जाती है। इसके बाद अंसर नदी, ये भी मंदसौर में ही निकलती है और गांधी सागर डैम के पास जाकर के मिल जाती है। अब इसका लास्ट है माही नदी तंत्र। माही नदी तंत्र, इसका उद्गम जो है मिंडाग्राम धार जिला, धार जिला से माही नदी निकलती है विंध्याचल श्रेणी से, और इसकी खासियत है कर्क रेखा को दो बार काटती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, कर्क रेखा को दो बार काटती है। चार सौ बहत्तर किलोमीटर लंबी ये नदी, अड़तीस हज़ार छः सौ निन्यानवे वर्ग किलोमीटर का अपवाह क्षेत्र मध्य प्रदेश में लगभग लगभग ये मान के चलिए कि 20 परसेंट के करीब अपवाह तंत्र, सात हज़ार एक सौ अठासी स्क्वायर किलोमीटर का आप मैप में देख लेते हैं। ये यहाँ से माही सरदारपुर मंडीग्राम से निकली और झाबुआ रतलाम शहर इसी के किनारे हैं। फिर आ जाता है खेड़ा, खेड़ा सत्याग्रह इसी के किनारे है। कदाना बांध गुजरात में है ये, खेड़ा, कदाना, बड़ोदरा, आनंद और अंत में खंभात की खाड़ी। नदियाँ आनान पानाम, ठीक है, ये जम्भार, लड़की, अनस, कून, ठीक है, गोमा, ये नदियाँ इसकी सहायक नदियाँ हैं। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात एक सौ अंठानबे बहुती जलप्रपात सेलर नदी पे है रीवा में। इसके पहले चचाई 130 मीटर सबसे ऊंचा था और यही जलप्रपात भारत में चौथा सबसे ऊंचा जलप्रपात है। अप्सरा हो गया, रजत बीफा रजत पचमढ़ी में है ये, ठीक। इसके बाद थोड़ी सी जानकारी हम लेंगे, अंतिम है मध्य प्रदेश के जलप्रपात, ठीक है। इसको ध्यान से ये लिस्ट दी हुई है, इसको पढ़ना है और पढ़ने के बाद इसको याद कर लेना है। जो इंपॉर्टेंट बात है वो बता देता हूँ मैं। बहुत ही जलप्रपात ये सेलर नदी पे है, अगर सेलर नहीं है तो बीहड़ लगाएंगे आप, एक सौ अंठानबे किलोमीटर रीवा में है। इसके बाद चचाई जलप्रपात, भारत का नियाग्रा भी इसको कहते हैं, जवाहरलाल नेहरू ने ये नाम दिया था, बीहड़ नदी के किनारे 130 मीटर, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और, चूलिया जलप्रपात, अगर ऑप्शन में आपका चंबल नदी पे है, ये नदियाँ पूछी जाती हैं, मंदसौर और राजस्थान के बॉर्डर पे है ये जलप्रपात, ठीक है। अब इसके बाद सनकुआं का मेला देखिए, सनकुआं जो जगह है, प्रपात है, वो सिंध नदी पे है। भूरा खो हमने बता ही चुके, ये आपका शिवपुरी में है, ठीक है। जो पूछा जाता है वो इम्पोर्टेंट जो बांध है वो इसमें आपको देख लेना। झाड़ी दाता पूछा गया है, चंबल, इंदौर, भालकुंड, बीना सागर, ठीक है। और इसके बाद आ जाता है राहतगढ़ है बेतवा में, सागर पे, पांडव केन है पन्ना पे, ठीक। तो इन सब चीज़ों को केवटी, केवटी अगर पूछा जाता है, महाना नदी आपको बताना है, महाना नहीं है ऑप्शन में तो आप बीहड़ कह सकते हैं, रीवा में है, अंठानवे मीटर ऊंचा जलप्रपात। तो मध्य प्रदेश में सबसे ऊंचा चचाई नहीं है, बहुती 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 नहीं है तो फिर चचाई लगाएंगे, ठीक है। भारत का नियाग्रा चचाई, ओके। तो इतने के साथ ही उम्मीद करता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, थोड़ा लेंदी जरूर है लेकिन परीक्षा के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, इसको जरूर पढ़िएगा। Okay, thank you.